पीबीएम में चल रही छोटे ठेकेदारों को रास्ते से हटाने की साजिश, बड़ी कंपनी को फायदा देने के लिए बदल दिए टेंडर के नियम। घोटालों का गढ़ माने जाने वाले पीबीएम में अब चंद पैसों के फायदे के लिए छोटे छोटे ठेकेदारों को रास्ते से हटाने की साजिश चल रही है। मामला वार्ड बॉय के टेंडर से जुड़ा है। आरोप है कि पीबीएम अधीक्षक ने मिलीभगत से ये चाल चली है। ये टेंडर पूर्व में नब्बे दिन की समय अवधि पूरी होने से रद्द कर दिया गया था, लेकिन अब टेंडर प्रक्रिया शुरू की गई है तो छोटे ठेकेदारों को बेरोजगार करने वाली शर्तें टेंडर भरने के लिए लिखी गई हैं। बताया जा रहा है कि अब तक 50 लाख का सालाना टर्नओवर करने वाली फर्म टेंडर प्रक्रिया में शामिल हो सकती है, जिसे बढ़ाकर अब दो साल तक प्रतिवर्ष दो करोड़ कर दिया गया है। छत्तीसगढ़ पहुंचा टिड्डियों का दल, किसान परेशान। मध्य प्रदेश की सीमा से कोरिया जिले में घुसा। महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश की सीमा पर दो दिन पहले तक मंडरा रहा टिड्डियों का एक दल हवा के साथ छत्तीसगढ़ आ पहुंचा है। कोरिया जिले में टिड्डियों ने फसलों को नुकसान पहुंचाना शुरू कर दिया है, इससे किसान परेशान है। कोटगेट पुलिस थाना अंतर्गत इस क्षेत्र में लगी निषेधाज्ञा। कोरोना वायरस संक्रमण के प्रसार को रोकने के लिए कोटगेट पुलिस थाना अंतर्गत चौखुंटी पुलिया के नीचे गली नंबर 12 मकान शशि शर्मा से मकान सुरेंद्र भाटी तक और मकान रामगोपाल धामू के मकान मोहब्बत पठान तक के क्षेत्र में निषेधाज्ञा लागू करने के आदेश जारी किए हैं। जिला मजिस्ट्रेट सुनीता चौधरी ने बताया कि इस क्षेत्र में रहने वाले नागरिकों के स्वास्थ्य की सुरक्षा और शांति बनाए रखने के लिए दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा 144 के तहत निषेधाज्ञा जारी की गई है। अजमेर पुलिस लाइन में कांस्टेबल ने की खुदकुशी की कोशिश। राजस्थान के अजमेर में पुलिस के कांस्टेबल के आत्महत्या का प्रयास करने का मामला सामने आया है। इससे एक सप्ताह पहले राजस्थान पुलिस के एसएचओ विष्णुदत्त बिश्नोई ने आत्महत्या कर ली थी। अजमेर पुलिस लाइन क्वार्टर के रहने वाले सिपाही ने शनिवार रात बाथरूम में फांसी का फंदा लगाकर आत्महत्या की कोशिश की, लेकिन परिजनों ने जाग जाने से उसे फंदे से उतारकर जवाहरलाल नेहरू चिकित्सालय में भर्ती कराया। सिपाही का इलाज जारी और हालत स्थिर है। राजस्थान सरकार ने रविवार को अनलॉक वन की गाइडलाइन जारी कर दी है। एक एडवाइजरी के तहत अब राजस्थान में 30 जून तक लॉकडाउन को बढ़ा दिया गया है। राजस्थान सरकार ने जारी की गाइडलाइंस, जाने क्या खुलेगा और क्या रहेगा बंद। कंटेनमेंट जोन में किसी भी प्रकार की छूट नहीं मिलेगी। बफर जोन में जिला प्रशासन तय करेगा नियम। प्रदेश में रात्रि कर्फ्यू जारी रहेगा। सरकारी कार्यालय पूर्ण क्षमता के साथ खुलेंगे। प्रत्येक व्यक्ति को अपनी जिम्मेदारी निभानी होगी। घर से बाहर निकलने पर मास्क लगाना अनिवार्य है। विवाह समारोह की एसडीएम को देनी होगी सूचना। विवाह समारोह में 50 से ज्यादा मेहमानों पर पाबंदी। अंतिम संस्कार में 20 से ज्यादा लोग नहीं हो सकते शामिल। स्कूल कॉलेज 30 जून तक बंद रहेंगे। छोटी दुकानों के अंदर दो, बड़ी दुकानों में पांच व्यक्ति एक साथ आ सकेंगे। सोशल डिस्टेंसिंग की पालना नहीं करने पर लगेगा जुर्माना।
भाजपा के पूर्व प्रदेशाध्यक्ष भंवरलाल शर्मा के अंतिम दर्शनों के लिए आया एक कार्यकर्ता कोरोना पॉजिटिव, मचा हड़कंप। बताया जा रहा है कि कुछ दिन पहले ही इस कार्यकर्ता ने कोरोना का टेस्ट कराया था। अब प्रश्न ये उठ रहा है कि जब कार्यकर्ता ने टेस्ट कराया था तो इतनी भीड़ में उसे आने की जरूरत ही क्या थी। यही नहीं, अंतिम दर्शनों में शामिल कई नेता और कार्यकर्ता 24 घंटे के दौरान कई लोगों के संपर्क भी आ चुके हैं। ऐसे में अब मेडिकल टीम इस पेशेंट की ट्रेवल हिस्ट्री मालूम कर रही है कि किन किन लोगों के संपर्क में आया है। युवती को बंधक बनाकर दो महीने तक सामूहिक दुष्कर्म, डेढ़ लाख रुपए में बेचने का भी आरोप। राजस्थान के चूरू जिले से एक सामूहिक दुष्कर्म का मामला सामने आया है। जिले की सरदार शहर तहसील के भानीपुरा थाने में 19 साल की युवती से सामूहिक दुष्कर्म का मामला दर्ज हुआ है। युवती का कहना है कि उसका परिवार श्यामलाल नाम के शख्स के प्रभाव में था, जिसने दो साल पहले युवती के साथ उसे घर में अकेला पाकर दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया था, जिसके बाद पीड़िता को धमकी दी गई थी कि यदि उसने किसी को कुछ बताया तो उसके भाइयों को मार देगा। 15 मार्च को आरोपी श्यामलाल ने युवती के पिता को फोन करके उसे संगम होटल में बुलाया। युवती का पिता उसे अपने साथ लेकर संगम होटल पहुंचा, जहां पर श्यामलाल ने उसे कोल्ड ड्रिंक में नशीला पदार्थ पिला दिया और होटल के ऊपर वाले कमरे में ले जाकर दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया। उसके बाद उसे डेढ़ लाख रुपए में तीन लोगों को बेच दिया गया। तीनों आरोपी युवती को हनुमानगढ़ के चौदह एस एस डब्ल्यू चक गांव ले गए, जहां दो महीने तक बंधक बनाकर उसके साथ सामूहिक दुष्कर्म किया जाता रहा।